बकरी पालन की जब भी बात होती है तो मन में एक कन्फ्यूजन संशय हो जाता है, उहापोह की स्थिति होती है कि वास्तव में क्या बकरी पालन एक फ़ायदे का व्यवसाय है, क्योंकि तरह तरह के लोग जो हैं तरह तरह की बातें करते हैं, कोई किसी ब्रीड को लेके प्रमोट करते हैं, आप जाते तो दूसरी तरफ आप जाते हैं तो उधर से कुछ और सुनने को मिलता है और ऐसे स्थिति में जो एक सामान्य किसान है वो कन्फ्यूजन की स्थिति में पड़ जाते हैं। तो इन सब सवालों का जवाब अगर कोई सही मायने में दे सकता है दोस्तों, तो वैसे किसान जो वास्तव में बकरी पालन का काम कर रहे हैं वही अपने अनुभव के आधार पर सही बात बता सकते हैं, क्योंकि अभी बकरियों के साथ वही अपने समय को गुजार रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशुतोष और आपके अपने चैनल Stellar Farming पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज की Video बकरी पालन से संबंधित रहने वाली है और हम पहुंच गए बिहार। बिहार में ये वैशाली जिला है, विश्व का पहला गणतंत्र इसको कहते हैं वैशाली को, और तो वहीं पे मैं हूँ और युवा गोट फार्मर हैं। लगभग आठ महीने पहले बकरी पालन की शुरुआत किए और सबसे खास बात इनमें यह है कि बकरी पालन जो ये कर रहे हैं दो अलग-अलग नस्लों पे काम कर रहे हैं। बात करें तो प्योर जो ब्रीडिंग सेटअप है वो ब्लैक बंगाल का है और साथ में कुछ बरबरी भी है। तो ये सही मायने में बताएंगे कि बकरी पालन में कौन सा नस्ल जो है वास्तव में फ़ायदा पहुंचा सकता है। तो ऐसे तमाम तरह की जानकारी बकरी पालन से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी अभी आगे आपको Video में मिलेगी। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए Video शुरू करते हैं। Video शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर Video पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। सर, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है।
आपका भी।
अपना नाम और पूरा परिचय दीजिए।
मेरा नाम बबलू कुमार सिंह हुआ, वैशाली ज़िले का हूँ।
अभी लगभग कितनी बकरियां हैं आपके पास?
अभी मेरे पास टोटल बीस और बारह बच्चे हैं।
लगभग बत्तीस तैंतीस के आसपास।
बत्तीस जी।
ये फार्म जो आपका बना हुआ है कितने एरिया में बना हुआ है?
ये लगभग एक कट्ठे के आसपास में है।
एक कट्ठे में बना हुआ है।
जी।
अभी हम देख रहे थे कि जो आप जो खिला रहे हैं वो जनरली जो गेहूं का भूसा होता है वही बकरियों को दे रहे हैं। कई बार ऐसे लोग, बहुत सारे लोग जो है वो सवाल उठाते हैं कि बकरी को जो है आप दलहनी भूसा ही केवल दे सकते हैं और कोई भूसा वो नहीं खाती है। लेकिन आपके पास मैं देख रहा हूँ कि गेहूं के भूसा पे भी आप बकरी पालन कर रहे हैं, तो क्या इस पे आराम से बकरियां खा लेती हैं, कोई दिक्कत भी करती हैं?
नहीं नहीं, इसमें बहुत बढ़िया खाती है। जैसे दलहनी अगर किसी के पास अवेलेबल नहीं है तो हम लोग क्या है, दलहनी भूसा नहीं होता है, जो हम लोग क्या गेहूं का ही भूसा अवेलेबल है, तो ये भी बहुत बढ़िया खाती है। मतलब ऐसा नहीं कि दलहनी खाएगी और ये नहीं खाएगी, वो वहाँ दलहनी है तो दलहनी बढ़िया जिसे खाती है, हमारे यहाँ ये है तो ये भी बढ़िया से खाते हैं।
मतलब गेहूं के भूसे पे भी पाला जा सकता है।
हाँ हाँ, बहुत बढ़िया। और इसमें हरा चारा आप मिक्स करके दें, मतलब ऐसा नहीं कि सिर्फ आप भूसा ही खिलाएं, कोई एक टाइम भूसा दे, उसके बाद हरा चारा दे, मतलब मिक्स करके खिलाइए, प्रॉपर बढ़िया खाती है।
बिल्कुल, जैसे आदमी को जो है केवल अगर चावल दाल केवल देते रहेंगे तो आदमी इरिटेट हो जाता है, तो उसको भी जायका बदल बदल के चाहिए।
जी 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 वो चेंज चेंज जी जी वो चेंज करके देंगे, बढ़िया से खाती है।
ए, तो दोस्तों देखिए, बहुत सारे लोग जो है वो कहते हैं कि गेहूं का भूसा पे जो है वो बकरी पालन नहीं कर सकते हैं, तो अभी सर जैसा बताए कि ये पाल रहे हैं और जैसे कि Video में भी आप देख रहे होंगे। सर एक कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आप दीजिए कि कैसे आहार प्रबंधन आपका कैसे होता है, फीड मैनेजमेंट कैसे करते हैं, क्या-क्या देते हैं, ताकि हमारे ऐसे भाई जो अभी आने वाले समय में बकरी पालन करना चाहते हैं वो आपको आपसे बहुत कुछ सीख सकते हैं।
जैसे भूसे का सवाल है तो भूसा आपको चाहिए ही चाहिए हर हाल में, सूखा भूसा, क्योंकि हर मौसम का हर चारा होता है। मान लीजिए बरसात है तो बरसात में आप ज़्यादातर हरा चारा नहीं दे सकते हैं, बहुत कंट्रोल में देना पड़ेगा, तो उसके लिए आपको सूखा चारा चाहिए। तो सूखा चारा आपको स्टोर करना। अब आपके एरिया में क्या अवेलेबल है, अगर आप सक, कर सकते हैं कि दलहनी कहीं से ला सकते हैं तो ला लीजिए, नहीं तो आपके पास जो लोकल सूखा चारा हर एरिया में होता है वो सूखा चारा रखिए, स्टोर कीजिए और उसको खिलाइए। प्लस आप कई तरह के हरा चारा बोइए जो आपको मतलब चेंज करते करते उसको खिलाना है। जैसे आज ये खिला दिए, कल चेंज करके खिलाए, परसों फिर चेंज करके खिलाए, मतलब तीन चार किस्म का आप अति कर लीजिए, जो कि बहुत सारा है। जैसे मान लीजिए नेपियर है तो नेपियर बहुवर्षीय चारा है, दशरथ का तो वो भी बहुत वर्षीय है, तो वो सबको आप लगा लीजिए। प्लस आप सीजनली कुछ है, जैसे जई हो गया, सूडान हो गया, ये सब सीजनली हो गया, बरसीम हो गया, ये सब सीजनली है, तो सीजनली भी आप लगा लीजिए और चेंज करके खिलाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
बरसीम हो गया, मतलब कहने का मतलब कि अगर जो भी बकरी पालन कर रहे हैं तो सीजनली घास तो लगाएं ही, साथ में जो बहुवर्षीय हरा चारा होता है उसका भी व्यवस्था वो कर लें।
जी जी एकदम कर ले, तभी आपको मतलब मतलब मान लीजिए हरे चारा आपका टूट गया, मतलब कभी हो गया कि दस दिन के लिए नहीं निकल रहा है, तो आपके पास अवेलेबल होगा सूखा चारा तभी तो खिला पाएंगे, और नहीं है तो फिर कहाँ से लाएंगे, जाके महंगा आपको बाद में खरीदना पड़ेगा। सीजन में आप स्टोर कर लेंगे तो कम रेट में स्टोर हो जाएगा। यही सब है।
अभी जो आपके पास जो जितनी भी बकरियां हैं, कौन-कौन सी नस्ल है उसमें?
इसमें ब्लैक बंगाल और बरबरी दो।
अधिकतर संख्या जो है आपके पास ब्लैक बंगाल की ही है।
जी हाँ, तो मैंने बरबरी भी रखा है और ब्लैक बंगाल चूँकि लोकल मेरे एरिया से मिल गया है तो मैंने लोकल उसका ले लिया है। चूँकि मुझे अभी मैं नया नया मैंने आठ नौ महीने से ही किया हूँ, तो चूँकि मुझे सीखना भी है, तो इसीलिए मैं ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट बरबरी पे तो चूँकि ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट होगा और उसमें अगर मोर्टेलिटी होती है, प्रॉब्लम आती है तो समस्या है, इसलिए मैंने इससे सीखा और दोनों है मेरे पास, दोनों से मैंने सीखा।
बिल्कुल।
अब मैं इसको बढ़ाऊंगा। अब मेरे पास ऐसा हो गया कि मैं ज़्यादा भी रख सकता हूँ, मतलब दस बीस तीस जो भी हो उससे मतलब बढ़ा सकता हूँ। इसलिए कम से ही करना चाहिए और कम से सीखने के लिए करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने ले आना है कहीं से पचास उठा लाएँ और कर लें, ऐसा नहीं है। वो आदमी कभी सक्सेस नहीं करेगा, चाहे वो कितना भी पैसे वाला हो या कितने भी बुद्धिमान क्यों ना हो। इसको सीखना पड़ेगा आपको, चाहे आप साल में सीखे, छः महीने में सीखे, सीखना पड़ेगा ट्रेनिंग के बाद।
बिल्कुल।
इतने दिनों का जो आपका अनुभव है, तो जैसे आप ब्लैक बंगाल भी पाल रहे हैं और बड़बड़ी भी आप पाले हुए हैं और ज़्यादा संख्या आपके पास ब्लैक बंगाल का है, तो दोनों में सर क्या ग्रोथ में क्या अंतर पाए, क्या दोनों में क्या आप अंतर आपको देखने को मिला?
जैसे ग्रोथ में तो बरबरी का निसंदेह बढ़िया ग्रोथ है, उसका ग्रोथ में ब्लैक बंगाल कभी नहीं लगी। लेकिन आपको ब्लैक बंगाल इसलिए मैं रखा हूँ या लोग रख सकते हैं क्योंकि हमारे यहाँ कटिंग का भी मार्केट है और कटिंग के मार्केट के लिए क्रॉस है आपका तो वो ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि ये बरबरी चूँकि महंगा है, लोग ऐसे ही 500-600 का केजी लाइव वेट देते हैं और यहाँ कटिंग मार्केट 600 का मीट है, तो फिर कैसे वो बेच पाएगा, नहीं बेच पाएगा।
हम्म, बिल्कुल।
इसलिए क्रॉस से काम करके और उसको कटिंग मार्केट में सर्वाइव करे और ब्रीडिंग में भी बरबरी से आप कर सकते हैं, इसलिए दोनों रहना ज़रूरी है। बाकी लोग अपना जो सजेस्ट जिसका सोच हो कर सकते हैं।
वैसे कर सकते हैं। दोस्तों देखिए, काफ़ी अच्छी बात इन्होंने बताई कि ब्लैक बंगाल को जो ये पाले हुए हैं वो कटिंग मार्केट में देने के लिए इसको पाले हुए हैं और साथ में क्रॉस ब्रीड पे काम कर रहे हैं। और बाकी जो बरबरी है तो उसका ब्रीडिंग सेटअप इन्होंने रखा हुआ है, क्या है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे किसान हैं जी जो नया नया बकरी पालन करना चाहते हैं तो उनको भी तो अच्छी बकरियां चाहिए, तो उसके लिए ये बरबरी का पालन किए हुए और कटिंग मार्केट में देने के लिए मांस के पर्पज़ से जो बकरी पालन इन्होंने किया है उसके लिए जो है ब्लैक बंगाल की फार्मिंग इन्होंने करी है। क्या सर मैं सही कह रहा हूँ?
जी जी, ये इसी पर्पस में किया हूँ।
अभी जैसे बकरी पालन की शुरुआत लगभग आठ महीने पहले आपने शुरू की, तो लगभग कितने बकरियों से आप इसकी शुरुआत किए थे?
मैंने दस प्लस एक से किया था, ये दस मैंने ये रखा था ब्लैक बंगाल और बरबरी, जिसमें चार की संख्या बरबरी थी और छः के आसपास ब्लैक बंगाल, और एक ये मेरा ब्रीडर है जो कि मैंने ब्रीडर लाया था बरबरी का।
ब्लैक बंगाल बड़बड़ा है। तो लगभग 10 से आप शुरू किए, 10 प्लस एक से, और इतने आठ महीने में ही इतने सारे बच्चे आपके पास आ गए
जी जी, मेरे पास अभी बारह बच्चे हैं, देख सकते हैं आप, छोटे बड़े सभी हैं।
मिलाकर।
जी, तो और अभी आगे और बकरी बच्चे देने वाले हैं, अभी फिर बहुत सारे गाभिन हुई है तो वो भी आएंगी, इसलिए मेरा ये चैन चालू हो चुका है, अब इसको बढ़ाना है।
अभी जैसे आप जो बकरी पालन की जो शुरुआत किए थे तो उसमें क्या प्रेग्नेंट बकरियां वगैरह लाए थे
जी, मैंने कुछ प्रेग्नेंट भी लाया था, कुछ यहाँ भी प्रेग्नेंट करवाया था, कुछ।
उसके बाद?
जी जी।
तो दोस्तों देख सकते हैं कि आठ महीने में इनके पास लगभग बारह के करीब में बच्चे भी आ गए और बाकी जो बकरियां हैं वो फिर से प्रेग्नेंट है और आने वाले समय में इनके पास बच्चे फिर से आएंगे। तो कहने का मतलब है कि बकरी पालन जब भी आप करें तो एक सही तरीके से और सही सोच के साथ सकारात्मक दृष्टिकोण से बकरी पालन की शुरुआत करें। और बबलू जी जैसे जो फार्मर हैं, ऐसे ऐसे जो आपके निकटवर्ती एरिया में जो रहते हैं उनसे आप मिलिए। मिलने के बाद बहुत सारा जो है रियल टाइम एक्सपीरियंस दोस्तों एक किसान ही आपको देगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे जो हैं आज मार्केट में भरे पड़े हैं जो सिर्फ और सिर्फ एक ब्रीड को लेके कहते हैं, और जब किसान उनकी बातों में आकर पालन करते हैं तो कहीं ना कहीं उनको नुकसान का सामना करना पड़ता है। सर, एक इतने जो आप सिस्टमेटिक तरीके से जो बकरी पालन कर रहे हैं, इतनी शानदार जानकारी आपको कहाँ से मिली?
ये सर मेरे गुरुजी हैं उमेश कुमार कुशवाहा जो पटने के हैं, उनसे मुझे ट्रेनिंग मिली और उन्हीं के मार्गदर्शन में मैं अभी तक कर रहा हूँ।
बहुत सारे लोग कहते हैं कि फ़ोन नहीं उठाते हैं, किसी तरह का सपोर्ट, ट्रेनिंग लेने के बाद फिर कोई किसी तरह का सपोर्ट नहीं होता है, तो आप कह रहे हैं कि नहीं वो सपोर्ट करते हैं।
नहीं नहीं, मेरे पास तो ऐसा नहीं है, मेरा जो भी कॉल गया है वो रिसीव करते हैं। बाई मिस अगर नहीं अगर रिसीव किए तो 10 से 20 मिनट में वो फिर कॉल बैक करते हैं या व्हाट्सएप पे मैसेज देते हैं। तो ऐसा नहीं है कि नहीं उठाते हैं, ये किसी के सपोर्ट मिलता है।
कहने का मतलब सपोर्ट मिलता है।
होगा कोई होगा विरोधी का होगा, विरोधी आदमी होता है ना, सबका सब सब में सबका हित नहीं होता, सब सबका विरोधी नहीं होता है, इसलिए कोई विरोधी होगा जो अपना अफवाह कर रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है सर, हम बहुत हम लोग को सपोर्ट करते हैं।
अभी जो आप हरा चारा वगैरह लगाए हुए हैं, कितने एरिया में लगाए हुए हैं?
लगभग पच्चीस कट्ठे के आसपास में है मेरा, जो जी जी एक बीघा से ऊपर है, जो मैं मिक्स करके है, जैसे मैंने नेपियर लगाया हुआ है, मक्के लगा हुआ है, सूडान लगा हुआ है, उसके बाद आपको ढैंचा लगा हुआ है, ये सब करके ऐसे करके मिक्स करके सारे हैं।
पच्चीस कट्ठा में लगाए हुए, लगभग एक बीघा से ऊपर हो गया। कौन कौन सा घास?
अभी मैं फिर हाँ सब अलग अलग करके देते हैं हर डे, मतलब कुछ भूसा खिला दिए, उसके बाद फिर हरा चारा, किसी दिन कोई किसी दिन कोई चेंज करके सबको देते हैं।
और उसको अलग अलग करके देते हैं।
बड़े अच्छे से सब खाती है।
जैसे सर कहते हैं कि जब बकरियों को आप घनत्व में रखते हैं तो रोग एवं बीमारी का जो है वो खतरा बना रहता है, तो उसके लिए क्या व्यवस्था है आपके पास?
नहीं नहीं नहीं, जैसे साफ़ सफाई और ये चीज़ पे ध्यान देने पर ऐसे ज़्यादा कंजस्टेड करके तो नहीं रखना चाहिए। अगर आपके पास जगह नहीं है, अगर कंजस्टेड रखते हैं तो साफ़ सफाई पे हर हाल में आपको ध्यान देना पड़ेगा। साफ़ सफाई पे पूरे ध्यान रखिए, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं, अगर आपके पास जगह है तो ज़्यादा जगह लेके करे तो ज़्यादा बेटर है। साफ़ सफाई अगर आप कम भी करते हैं तो सर्वाइव कर जाएगा।
सर अब बात करते हैं कि मार्केटिंग की, तो जो को तो कहते हैं कि लाइव स्टॉक में किसी भी चीज़ का पालन करना आसान है, बेचने में समस्या आती है, तो मार्केटिंग वगैरह की क्या व्यवस्था है? अभी लगभग आठ महीने में जो आपके पास बच्चे आए हैं या जो बकरियां हैं, इसमें से कुछ सेल वगैरह भी हुई हैं, वो हमारे दर्शकों को बताइए।
जी जी, मैंने खस्सी दो सेल किया है अभी जो कुर्बानी गई उसमें।
अच्छा, बकरीद में
जी, बकरीद में जो गई उसमें मैंने दो बेचा है। ऐसे तो मेरे पास अवेलेबल नहीं थे, क्योंकि मेरे पास जो बच्चे आएंगे वो उसी का मैं ये सेल कर पाऊँगा, इसलिए दो ही था, इसलिए मैंने दो उसको बेचा।
फार्म पे ही आके लोग लेके गए।
जी जी, बहुत आते हैं, कई आते हैं, ढूंढने आते हैं, कोई समस्या नहीं, बहुत डिमांड है।
हाँ, बेचने की कोई समस्या नहीं है।
आप सिर्फ पाल सको, आप कितना पाल सको बस, बेचने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं। आप मतलब नाइट में आठ बजे रात में भी अगर बेचना चाहो तो आके लेके जाएगा।
बिक जाता है।
जी जी जी।
ए, आगे की क्या योजना है?
आगे की मेरी योजना है कि ये तो मेरा छोटा जगह है, मैं एक और जगह पाँच कट्ठे में फार्म बना रहा हूँ, तो वहाँ सब अभी तो रेडी नहीं हुआ है, एक आध महीने में वो रेडी हो जाएगा। तो यहाँ से तो हाँ, यहाँ से इसको शिफ्ट करके वहाँ ले जाऊँगा।
अच्छा, फार्म यहाँ से दूसरे जगह शिफ्ट कर रहे हैं और एरिया बड़ा होगा।
एरिया बहुत बड़ा है, वहाँ घूमने फिरने का भी बहुत जगह है और मतलब ये लंबा भी बहुत फार्म है, मतलब वहाँ और वहाँ मैं ये और बढ़ाऊँगा इसको। अभी तो मेरे पास इतना है और इसमें मैं परचेज करके भी बरबरी का नस्ल कुछ और लाऊँगा और बढ़ाऊँगा।
बहुत सारे ऐसे हमारे भाई हैं जो आपको देख रहे हैं, देश विदेशों से देख रहे हैं, तो उन लोगों को बकरी पालन से संबंधित एक मैसेज दे दीजिए।
बकरी पालन बहुत बढ़िया बिजनेस है। अगर आपको कहीं मतलब नहीं मिल रहा है, जैसे कहीं जॉब आपको नहीं मिल रहा है, बहुत सारे लोग पढ़ लिख के भी बेरोजगार हैं, बहुत बैठे हुए हैं कि ये करेंगे वो नहीं हो रहा है, तो आप लोग आ सकते हैं, लेकिन पूरे व्यवस्था के साथ आप आइए, बहुत बढ़िया है। मतलब इसमें आप सरवाइव करने कहीं किसी का मुंह नहीं ताकना पड़ेगा आपको, हर हाल में आप इसमें मेहनत करेंगे तो आपको मुनाफा आएगा ही।
और बाहर कमाने से अच्छा है कि आप कर सकते हैं,
घर पे का अपने फार्म का, अपने बिजनेस का, अपने हर चीज़ का आप खुद मालिक हो। कहीं आप किसी के अंडर में होंगे, यहाँ आप खुद रहेंगे, आप किसी को अंडर में रख सकते हैं यहाँ, इसलिए ये बेटर है, घर परिवार में रह के काम कर सकते हैं।
मालिक हैं। जी बिल्कुल बिल्कुल। बहुत बहुत धन्यवाद सर, अपना समय देने के लिए और इतनी महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए।
आपका भी धन्यवाद और आपके दर्शकों का भी धन्यवाद।
दोस्तों ये थे बब्लू जी, वैशाली ज़िले में, सर बिहार के वैशाली ज़िले के हैं और बकरी पालन लगभग आठ महीने पहले किए। अभी जैसा कि बताए कि ब्लैक बंगाल की भी फार्मिंग ये किए हैं और दो तीन स-, तीन चार संख्या जो है बरबरी का भी है, क्योंकि ये देखना चाह रहे थे, सीखना चाह रहे थे कि वास्तव में क्या है। और जो इन्होंने बताया, खुलकर बताया कि किस तरह से बकरी पालन होना चाहिए, कैसे आप Systematic Goat Farming कर सकते हैं, ऐसी तमाम जानकारी अभी सर दिए। जैसा कि इन्होंने बताया कि आने वाले समय में इस फार्म को और ये अलग शिफ्ट कर रहे हैं। सर मैं बहुत जल्दी फिर आप वहाँ जब जाएंगे तो मैं आऊँगा और अपने दर्शकों को नया अपडेट दूंगा। दोस्तों आशा है ये Video आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.